हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक और नई स्वीट डिश के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ झटपट से बन जाने वाली मिठाई की रेसिपी शेयर करेंगे। आप इसे फास्ट में बनाकर भी खा सकते हैं और भगवान कृष्ण को एकादशी पर भोग भी लगा सकते हैं। चलिए तो बनाना हम शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो उसे प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये दो हमने ताज़े नारियल लिए हैं। आज हम आपके साथ नारियल की बर्फ़ी की ही रेसिपी शेयर करेंगे। बहुत जल्दी बनकर ये तैयार हो जाती है। गरी को हमने निकाल लिया है। अब ये जो ऊपर ये काला छिलका होता है, इसको हम एक चाकू की सहायता से छील लेंगे। फ्रेश नारियल है, बहुत आसानी से ये छिलका इसका उतर जाता है। 10 से 12 मिनट में ये बर्फ़ी बनकर तैयार हो जाती है। आप इस बर्फ़ी को नारियल के बुरादे से भी बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन फ्रेश नारियल से जो बर्फ़ी बनती है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और जूसी बनती है। चलिए तो सबसे पहले हम इस गरी के सारे छिलकों को उतार लेते हैं। ये देखिए, गरी के सारे छिलकों को हमने उतार लिया है। अब हम इसके बूरा तैयार करेंगे। आप चाहें तो इस तरह के बारीक छेद वाले ग्रेटर से गरी को घिस सकते हैं, उससे भी बूरा तैयार हो जाएगा। पर हम इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके मिक्सी के जार में डालकर इसको पीस लेंगे। इससे ये काम थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा, ग्रेटर से करने में काफ़ी टाइम हमें लग जाएगा। सबसे पहले पूरी गरी के हम इसी तरह से छोटे-छोटे से टुकड़े कर लेते हैं और मिक्सी के जार में डालकर इसको बारीक पीस लेते हैं। और ये देखिए, इसका हमने बिल्कुल बारीक बुरादा तैयार कर लिया है। इसमें आपको पानी नहीं डालना है, सूखा ही इसे आप मिक्सी के जार में पीस लीजिए। और इस कप से ये दो कप नारियल का बुरादा है। मेजरमेंट के लिए हमने ये आपको कप दिखाया है। कढ़ाई में नारियल के बुरादे को हम डाल देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर भूनेंगे। गैस की फ्लेम लो रखिएगा जिससे नारियल जले नहीं। नारियल में थोड़ा दूध होता है, दो मिनट में दूध काफ़ी हद तक हमारा सूख जाएगा, इसलिए दो मिनट के लिए इसे चलाते हुए हम लो फ्लेम पर ही भून लेते हैं। दो मिनट हो गए। अब इसमें हम डालेंगे चीनी। दो कप नारियल का बुरादा था तो उसी कप से एक कप हमने इसमें चीनी डाल दी है। गैस की फ्लेम हमने मीडियम कर दी है क्योंकि चीनी भी मेल्ट होगी। और इसको चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए हम भून लेते हैं।
ये देखिए धीरे धीरे चीनी भी मेल्ट होने लगी है। अब इसमें डालेंगे दूध। एक कप हमने दूध डाला है, पर दूध को हमने मलाई के साथ ही डाला है। मलाई डालने से इसमें हमें घी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आप मलाई ना डालना चाहें तो आप यहाँ पर आधी छोटी चम्मच देसी घी डाल दीजिए। इससे बर्फ़ी हमारी सॉफ्ट बनेगी। तो बस अब इसको लगातार चलाते हुए हमें गाढ़ा करना है। गैस की फ्लेम आप हाई और मीडियम बीच बीच में करते जाइए और इसको गाढ़ा होने दीजिए। यहाँ पर तीन चार इलायची का हमने पाउडर डाल दिया है और साथ में डाल दिया है येलो कलर का फ़ूड कलर। फ्लेवर यहाँ पर हमने इलायची का दिया है। आप चाहें तो गुलाब जल, केवड़ा का भी दे सकते हैं। जो आपको पसंद है आप उसका फ्लेवर बर्फ़ी में दे दीजिए। बर्फ़ी हमारी येलो कलर की बढ़िया दिखे इसलिए हमने यहाँ पर फूड कलर डाला है। आप बिना फूड कलर के भी बर्फ़ी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। जब तक ये गाढ़ा हो रहा है तब तक हम एक छोटा सा काम और कर लेते हैं। यहाँ पर हम देंगे एक प्लेट और इस पर थोड़ा सा घी डालकर हम इसे ग्रीस कर लेंगे। हम अपनी बर्फ़ी इस प्लेट में जमाएंगे। अगर आपके पास बर्फ़ी जमाने वाली ट्रे हो तो आप उस पर घी लगाकर उसे अच्छे से ग्रीस कर लीजिए। और इधर ये हमारा बर्फ़ी का बैटर भी काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। ज़्यादा इसे हम सुखाएंगे नहीं, नहीं तो बर्फ़ी हमारी सॉफ्ट नहीं बनेगी। हल्का सा इसमें जूसीपन हम रहने देंगे। एक दो मिनट के लिए इसे थोड़ा सा हम गाढ़ा और होने देते हैं। और ये देखिए बर्फ़ी जमाने के लिए हमारा ये बैटर पूरी तरह से तैयार है। ग्रीस की हुई प्लेट में हम इसे निकाल लेते हैं और बर्फ़ी को जमा देंगे। स्पैचुला से ही दबाते हुए हम इसे ट्रायंगल शेप दे देते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया बर्फ़ी हमारी सेट हो रही है। इसी तरह से स्पैचुला से किनारे को दबाते जाएंगे और ये देखिए बर्फ़ी हो गई हमारी सेट। अब हम इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। 10 मिनट के लिए हम इसको फ्रिज में रख देंगे, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए और इसके अच्छे से पीस कट जाएं। उससे पहले इस पर थोड़ा सा पिस्ता हम काट कर डाल देते हैं। इससे बर्फ़ी देखने में बहुत सुंदर लगेगी। चारों तरफ पिस्ते लगा दिए। स्पैचुला से हल्का सा इसे दबा देंगे जिससे हमारे पिस्ता बाहर ना निकले। और ये देखिए कितनी सुंदर हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई। अब इसे 10 मिनट के लिए हम फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसके पीस करेंगे। ये देखिए 10 मिनट हो गए और ये बर्फ़ी बहुत अच्छे से सेट हो गई है।
चाकू से अब इसके हम पीस कर लेंगे। ये देखिए, जब हम पीस कर रहे हैं तभी आपको समझ में आ रहा होगा कि बहुत अच्छे से हमारी बर्फ़ी सेट हुई है। पीस आप छोटे बड़े जैसे चाहे अपने मन से कर सकते हैं। इस बार एकादशी पर आप इसे बनाकर भगवान कृष्णा को भोग में चढ़ाइए। पंद्रह मिनट में ये बर्फ़ी बनकर तैयार भी हो जाती है। एक पीस हम आपको उठाकर दिखाते हैं कि ये बर्फ़ी हमारी कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। ये देखिए, कितनी सुंदर हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी है।
आप इसे एयर टाइट डब्बे में बंद करके छः से सात दिन तक आराम से रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती और इसी तरह से टेस्टी बनी रहेगी। एक पीस हम आपको तोड़कर भी दिखाते हैं कि ये देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। ये देखिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जल्दी एक और नई रेसिपी के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.